अब मैं इसे एक हिट्सिंग में इसकी जो हिट्सिंग है इस पर मैं टाइट कर दूँगा ताकि ये कहीं टच ना हो और कुछ लंबा नुकसान ना पूँचे मुझे इस चीज को खास ध्यान रखिएगा आप लोग भी दोस्तो वीडियो में अगर कुछ भूल चुक हो जाए तो हमें माफ किजेगा मैं कोशिश कर रहा हूँ जितनी अच्छे वीडियो हो मैं आपको देने का मैंने फिट कर दिया सारा चीज अब मैं इसे पावर दे के देखूँगा ये दोस्तो आपका बैक लाइट पोजिशन है ये मदर बोर्ड में जाएगा मदर बोर्ड में भी इसमें वोल्टेज सारा चीज लिखा हुआ है यहां पर आप जड़ा गोर कीजेगा यह दिखिए यहां तेरा वोल्ट ग्राउंड फाइब गोल्ट इस वोल्टेज जो है माइने ज़्यादा रखता है इसको जारा हम टेस्ट करेंगे पहले ओके मैं पावर देता हूँ सेट कौन का गिया इस ग्राउंड पोजिशिशन में लगाया देखे दोस्तों यह मेरा फाइब बोल्ट आ गया यह 49 बोल्ट बैक लाइट के लिए यह 14 बोल्ट मदर बोल्ट के लिए तो हमारा इस पावर सप्लाई अन हो चुका है अब मैं इसे सेट पर लगा के एक बड़ चेस्ट करके देखता हूँ मुझे भी नहीं पता कि हमारा पावर बोर्ड उसमें लगाने से हमारा टीवी चलेगा कि नहीं चलेगा मुझे नहीं पता मैं करके देखता हूँ आप वीडियो में बने रहे हैं दोस्तो मैंने इस बोर्ड को यहां फिट कर दिया इस क्रू लगा दिया यह जो जैक खुला हुआ था मैं दोनों जैक लगा दिया Samsung में दो ही एक ज़्यादा मिलता है दोस्तों एक पहले का model में है एक motherboard का एक backlight का तो मैंने इसको fit कर दिया अब इसमें power डालकर मैं देखता हूँ मेरा TV चालू होता है कि नहीं दोस्तों लालबती जल चुकी है आवाज भी आ गई है देखता हूँ अरे वह तो TV चालू हो गया हमारा देखिए ओके मैं इसमें वीडियो सिगनल डालूंगा तो हमारा picture आने लगेगा यह फूरी तरह से dead TV थी ना picture का light ना विगरा कुछ भी नहीं था तो मैंने इस TV को इसमे आप वीडियो में बने रहे हैं और वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरू कीजिए नए है चैनल में तो और मिलते हैं दोस्तों ने नए वीडियो के साथ कुछ नए के साथ ओके दोस्तों बाई